आज की इस छोटी सी वीडियो में इंग्लिश के हम लोग दो smart sentence देखेंगे, ठीक है। जैसे कि आप कह सकते हैं कि मुझे नींद आ रही है। अगर आपको किसी से बोलना हो ऐसे कि मुझे नींद आ रही है, तो उस समय आप बोलेंगे I am feeling sleepy, I am feeling sleepy. Okay, दूसरा सेंटेंस देखते हैं। दूसरा सेंटेंस जैसे कि आप बोलेंगे उसे गाली मत दो। अगर कोई किसी को गाली दे रहा है और आप उसे जाकर कह रहे हैं कि उसे गाली मत दो, तो आप उस समय इंग्लिश में बोल सकते हैं कि don't abuse him, don't abuse him, मतलब कि उसे गाली मत दो, ठीक है। तो ये दोनों ही सेंटेंस काफ़ी अच्छे हैं, तो इन्हें आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है, और अपने डेली लाइफ में यूज़ भी कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ में Teamclasses channel को सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.